पंजाब के सभी लोगों को मेरा नमश्कार सक्सरियकाल जी आज एक बहुत थी एहम मुद्दे पर हम बात करना चाहते हैं जिस जो पंजाब के कई लोगों के मन में इस वक्त है और उन्हें तकलीफ दे रहा है कल एक आदमी आया मेरे पास मुझे कहता है जी मैं हिंदू हूँ और आज पंजाब में हिंदूओं के मन में खास कर व्यापारियों के मन में सुरक्षा को लेके बहुत चिंता चल रही है पंजाब एक बहुती बुरे आतंकबाद के दौर से गुजरा है और इसलिए केवल हिंदू ने सभी लोगों के मन में पंजाब की कानून विवस्था को लेके सुरक्षा को लेके आंतरिक सुरक्षा को लेके काफी चिंता चलती रहती है कि वापस वो दौर किसी भी हालत में नहीं आना चाहिए तो उसने मुझे कहा जी पिछले दिनों की जो कुछ घटनाएं हैं उन्होंने हमें चिंतित कर दिया जिस तरह से भारती जनता पार्टी और कॉंग्रेस के बीच में पी-म की सिक्यूरिटी को लेके एक गंदी राजनीती हुई उससे बोला कि लोगों के मन में खास कर हिंदों के मन में बड़ी कि ये चल क्या रहा है नैशनल सिक्यूरिटी के मुद्धे पे इंटर्नल सिक्यूरिटी के मुद्धे पे इस किसम की राजनीती अच्छी नहीं है अगर ऐसे राजनीती होगी तो फिर सुरक्षा कौन देगा जिस तरह से पिछले कुछ महीनों के अंदर पंजाब के अंदर कई सारे घटनाएं घटी हैं जगे जगे टिफिन बॉम बिल रहे हैं जगे जगे बॉर्डर से ड्रोन्स आते हैं लुध्याना में बॉम ब्लास्ट हो गया बेदभी की घटनाएं हो गई मैं आज पंजाब के सभी लोगों को हिंदूओं को भी, सिक समाज को भी, क्रिश्चन्स को भी, मुस्लिम्स को भी सभी जाती के लोगों के, सभी धर्वनों के लोगों को, तीन करोड़ पंजाबियों को यह आश्वस्त करना चाहता हूं कि आम आदमी पार्टी की सरकार आएगी तो आपकी सुरक्षा की जिम्मेदारी हमारी होगी एक-एक व्यक्ति की, एक-एक व्यपारी की सुरक्षा की जिम्मेदारी हमारी होगी दिल्ली में हम सरकार चला रहे हैं साथ साल से केंदर सरकार से हमारे बहुत सारे मतभेद हैं होते ही हैं दो सरकारों के बीच में लेकिन आप लोगों ने देखा कि कभी भी हमने जब जब देश का मुद्दा आया जब जब समाज का मुद्दा आया जब जब लोगों का मुद्दा आया हमने कभी राजनीती नहीं कि उस पे आप लोगों ने देखा होगा कि किस तरह से करोना के वक्त में हमने केंदर सरकार ने बहुत बार हमें प्रवोक किया लेकिन उसके बावजूद हमने केंदर सरकार के साथ मिलके काम किया और करोना को अच्छे से दिल्ली के अंदर हमने मैनेज किया मैं पंजाब के सभी लोगों को, हिंदूओं को, सिखों को, क्रिस्चन्स को, मुस्लिम्स को सब को आश्वस्त करना चाहता हूं कि राश्ट्रे सुरक्षा और आंतरिक सुरक्षा के उपर हम कभी भी किसी भी किसम की राजनीती नहीं होने देंगे कोई राजनीती नहीं होगे केंदर सरकार के साथ मिलके पंजाब सरकार काम करेगी और पंजाब के बॉर्डर स्टेट है, बड़ा संसिटिव स्टेट है पंजाब के लोगों के सुरक्षा का देश की सुरक्षा का को सुनिश्चित करेगी है दूसरी बात बॉर्डर पार से नशा आता है आज पंजाब में जो इतना नशा है यह नशा कहां से है? यह कोई राजस्तान से, गुजरात से, हर्याना से, दिल्ली से नहीं आता है यह नशा सारा बॉर्डर पार से आता है ड्रोन सारे बॉर्डर पार से आते है टिफिन बॉम सारे उदर से आते है हम लोग जानते हैं कि कैसे जब बॉम ब्लास्ट हुआ था बॉमबे में उन्होंने उसको एलाउग किया था तो यह सब घटना ही तब घटती है जब उधर के लोग इधर के कुछ लोगों को खरीद के अपने नापाक मनसूबों पे कायर सफल हो जाते हैं इसलिए बहुत जरूरी है कि बॉर्डर स्टेट के अंदर है कि इमांदार सरकार होनी चाहिए इमांदार सरकार होगी तो भिकेगी नहीं इमांदार सरकार होगी तो इमांदार पुलिस अफसरों को जिम्मेदारी दी जाएगी इमांदार सरकार होगी तो किसी भी हालत में बॉर्डर से नशा इस तरफ नहीं आएगा इमांदार सरकार होगी तो किसी भी हालत में मास्टर माइंड को आज सजा मिल गई होती तो दर्वार साब जी में दुबारा बेद्वी करने की किसी की हिमत नहीं होती तो इसलिए मैं सब लोगों को ये आश्वासन देना चाहता हूं कि आम आदमी पार्टी की पंजाब सरकार पंजाब के एक-एक पंजाबी को सुरक्षा सुनिश्चित करेगी मैं आपको एक उधारन से इसको समझाना चाहूंगा एक बहिमान उख्यमंत्री है मां लीजे वो अपने पुलीस अफसरों की मीटिंग बलाता है उस मीटिंग में वो क्या कहेगा हां भी तू कितना इक अठागर के लाया हां भी तू कितना इक अठाग पिकती हैं यह इतने की यह इतने की अब जो थानेदार जो एस्पी पैसे दे के ओस्टिंग लेगा जो थानेदार जो एस्पी जिसने महीना ही कठा करके अपने मुख्यमंत्री तक पहुंचाना है वो तो फिर नशा ही विखवाएगा वो तो फिर रातंकवाद ही फिलाएग और फिर देखो पंजाब कुलिस कैसे नशा रुखती है यही पंजाब कुलिस आपको पंजाब के अंदर तवड़ी सुरक्षा देके दिखाए रही है उपर से क्या सिगनल आता ये ज़रूरी है दिलिके अंदर जब हमने सरकार बनाई तो कहा जाता था कि सरकारी टीचर तो काम नहीं करते जी सरकारी टीचर तो कामचर होते हैं सरकारी टीचर तो पेड़ के नीचे बैठ के अपने स्वेटर घुंती रहती हैं उन्हीं 60,000 सरकारी टीचर्ज ने आज दिली के अंदर शिक्षा करामती करके दिखा दी यही पंजाबтомिया पोलीस जब उनको ठीक सीगनल मिलेगा जब इमानदार पोलीस अफिरो को ठीक अच्छी पोस्टिंग मिलेगी यही पंजाब को अच्छी सुरक्षा देके दिखाएंगे कि आपकी सुरक्षा के जिम्मेदारी पंजाब सरकार की होगी, चिंता मत कीजिए, इमानदार सरकार आएगी, बॉर्डर की भी सुरक्षा करेगी और बॉर्डर पार से कुछ भी यहाँ पर इलाओ नहीं किया रहे हैं, अगर आपके कोई प्रशन है तो होगा। मोटे मोटे तौर पे जब भी होता है, मैं किसी के दोशार उपर नहीं कर रहा हूँ, मोटे मोटे तौर पे जब भी इस किसम की घटनाएं घटती है, तो कहीं न कहीं जब उसकी तहकिकात जड़ में जाया जाता, तो कहीं मिली भगत नज़र आती है, इमानदार सरकार होगे तो सुरक्षा ज़्यादा पुखता होती है क्योंकि जो उनके mastermind है ना वो बहुत बड़े लोग है इस party वाले इस party वाले इस party वाले ये तीनों एक ही हैं इनके आपस में शादी व्या होते हैं परिवार की रिष्टे हैं इनके कोई party की सरकार आजाए वो दूसरों पर आँच नहीं आने देती आपस में एक दूसरी की सरकार पंजाब जाए भाड़ में इनकी वज़ा से लोगों का बस चले तो पंजाब को बेच के खा जाएं तो यह जब भी इसकी सरकार आएगी तो अगर इनोंने बेदवी करी तो इनकी सुरुख्या करेंगे इनकी सरकार आएगी उसने चोरी करी तो उसकी सुरुख्या कि आम आद्मी पार्टी की किसी से scheduled नहीं है इसलिए सारी कठ्थे हो गए यह सारी कठ्थे हो कि यह चाहते हैं कि आम आजबी पार्टी की सरकार नी बनने चाहिए इनका जो अच्छा खासा खेल है वो बिगड़ जाएगा अगर केजरीबाल जी आएगे तो इस डिवाइबल हो जाएगा पंजाम में उन्होंने पिछली बार का इग्जेंपल भी जिया था कि पिछली बार जब एलेक्शन थे उससे पहले केजरीबाल जी को खालिसादी के घर में रुके क्या कहना जाते हैं सर ग्रह मंत्री ऐसी बात स मैंने कहा बीजेपी और कॉंग्रेस आंतरिक सुरक्षा के साथ खिलवार कर रहे हैं और उसके उपर राजनीती कर रहे हैं देश की सुरक्षा और अंतरिक सुरक्षा के उपर राजनीती नहीं होनी चाहिए सुबह से लेके शाम तक वो लोग केवल और केवल बेतुके हमारे उपर आरूप लगाते हैं जैसे मैंने का कि सारी पार्टियां कठी हो गई है वो नहीं चाहती कि किसी भी हालत में आम आदमी पार्टी के सरकार बने वो नहीं चाहती कि किसी भी हालत में भगवंतमान मुख्य मंत्री बने क्योंकि इनका जो सतर साल का जो लूट है वो लूट सारी बंद हो जाएगी इस लूट को किस ने करा था हमने तो करा नहीं है एक मिनट सुनो तो सही है मेरे कुछ स्टेंड ले लेने से अगर यह सॉल्व होता हो तो मैं अभी पांच मिनट में आपको स्टेंड करके दे दूँगा और सॉल्व करवा लो सुनो यार मेरे को बोलने दो के तब ही तो कुछ बोलूँगा आप बीच में मेरे को रोको के तो कैसे बोलूँगा आप ये किस ने करा आए ये एस वाई ल बनाना किस ने शुरू किया था अरे यार मेरे को बोलने देंगे या आप ही अगर बोलना है तो फिर आप लिख लो जो मर्जी लिखना है अगर आप मेरे को बीच में काटेंगे तो फिर मैं नहीं बोलने वाला आप बोल लो आपने जो बोलना है अगर आप मेरे को बोलने नहीं तो मैं बोलूँगा और मैं अपने हिसाब से बोलूँगा चाहे मेरे को एक घंटा बोलना पड़े आप बीज में मेरे को डिस्टरब नहीं कर सकते हैं आपको हो सकता है मेरा जवाब पसंद नहीं आए लेकिन मैं आपके लिए नहीं बोल रहा है जंता के लिए बोल रहा हूं और आपकी जिम्मेदारी है जो मैं बोलूं उसको जंता तक पुचाएं जंता को पसंद आए ना आए वो उनकी मर्ची है एस वाइल शुरू किसे ने किया था इन्हीं लोगों ने किया था बताते हैं कि जब शुरू हुआ था तो फलाने फलाने लोगों को गुड़गाओं में फलानी जगे बदले में जमीने भी मिली थी तो इन दोनों पार्टी के लोगों ने मिल के इसकी शुरुवात करी थी और उसके बाद जब ये मामला पॉलिटिकली सेंसिटिव बनता गया कई सारे ऐसे मौके आए यहाँ पे कैप्टन साब की सरकार थी ऊपर कॉंग्रेस की सरकार थी जहाँ पे अकाली भाजपा की सरकार थी हर्याना में बीजेपी की सरकार थी सेंटर में बीजेपी की सरकार थी इन्होंने सॉल्व क्यों नहीं किया ये आके हर्याना में कुछ और बोलते हैं पंजाब के अंदर कुछ और बोलते हैं केंदर के अंदर कुछ और बोलते हैं सुप्रिंग कोट के अंदर कुछ और बोलते हैं ये सॉल्व करना नहीं चाहते हैं ये एक ऐसा मुद्दा नहीं है जिसके उपर की केजरी वाल ने ये स्टेंड बोल दिया तो ये समस्या का समाधान हो गया, फलाने ने ये स्टेंड बोल दिया तो ये समस्या का समाधान हो गया, मेरा अपना मानना है कि पंजाब के जो भी अधिकार है, पंजाब का जो भी हक है, वो किसी भी हालत में वो हक मरना नहीं चाहिए उसको हम सुनिश्चित करेंगे कि पंजाब का जो भी हक है वो हक मरेगा नहीं यह इस समस्या का समधान या तो कोट में और या मिल बैठके सब लोगों को मिल बैठके इसका समधान लेना पड़ेगा इसके ओपर भी राजनीती नहीं होने चीए राजनीती करने से केवल हर चुनाव के पहले S.Y.L. पे क्या स्टेंड लेने से आप हर्याना में जाके पूछलो खटर का क्या स्टेंड है और यहां पे पूछलो बीजेबी का क्या स्टेंड है आप कॉंग्रेस से पूछो कि हर्याना में क्या स्टेंड है और कॉंग्रेस से पूछो कि पंजाब में क्या स्टेंड है यह स्टेंड से समस्या का समधान हुआ अच तब हमें समस्या का समधान करना है कि स्टेंड लेने है केवल और केवल राजनीती और यह इस मुद्दे के उपर राजनीती से ना तो हर्याना का फाइदा हो रहा और ना पंजाब का फाइदा हो रहा वो मैंने सुना कल सुखवीर बादल कहते हैं कि केज जिवाल ने सुप्रिंग कोड में याचिका किया कि पंजाब का पानी सारा दिल्ली ले जाओंगा मैं अरे तुम्हारी तरह मैं पंजाब का खजाना लोटके अपने घर और सखुविला नहीं बनाता के जिवाल इमानदार आदमी है ऐसा कोई हो सकता है कि कोई पीजाब का पानी दिल्ली को दे दो जी कुछ भी बोल देते हैं कि अध्यारी है अमडिशर की सीट में हमने जैसे मैंने अभी दो दिन पहले चन्नी साब के बारे में भी बयान दिया था हमने सर्वे कराया था हमने अमरे चर इस्ट का भी सर्वे कराये हैं और उस में सिद्दू साब हार है मजीथा जी हार है और मजीथिया जी हार और यह लड़की जीत रही है और उसकता कारण भी बतादेता हूं उन्ने इसको भी दो-तीन इसा बार survey कराया यह लोगों को यह लग रहा है यह लड़कील इस यह अपने तो यह लोग इसको कम से कम पकड़के इसको अपना काम तो करा लेंगे वो लोगों को पसंद आ रहा है जितने political parties आपके adversaries हैं उसमें चन्री साफ से लेकि इवन सुभीबाल सबका ही आरूप है वो कहते हैं कि हमारी जो बचे कुछे कुछे हैं जो यहां तो आप में जारी तो आप में नया क्या है और जो मेंबर पार्नेमेंट रुजाना के रवनीद बिटू और तो यह तक कह दि स्वागत है जी उनका खुलासा करेंगे वो सीट छोड़ देंगे खाली सबूत तो दो सबूत तो दो मैंने एक ऐसी आखरी मोमेंट पे दिल्ली में एक वर ही हुआ था हमने का था कि कोई भी अगर गंडा कैंडिडेट होगा क्रिमिनल बैक्ग्राउंड का होगा यह होगा म एक केस में एक आदमी ने साबित कर दिया कि उसने अपनी फलानी फलानी किसी कोई उसने किया था जो कि साबित हो गया चुनाव के 48 गंटे पहले उनने उसकी टिकेट काड़ देती है कि दोनों हरेंगे जी मैंने तो लिखके भी दे दिया आप कल दो चैनली कह रही है वो सुबह से शाम तक आप चन्नीस साथ के बाल है के जीरे एक रहां हैसे कते रहते हैं वो राट को सो नहीं पा रहे आजक्ता क्रा आख बंद करते हैं तो भूत की तरह मैं आता हूं फिर वो डर के उठ जाते हैं वो बहुत दिन से से क्वास्तकी प्रार्थना करता हूं कि उनक पंजाब में कितनी दुकाने हैं अभी दिल्ली सरकार ने कुछ महीने पहले एक नई एकसाइस पॉलिसी निकाली है यह उस एकसाइस पॉलिसी का विरोध कर रहे हैं बीजेपी वाले खास कर मैं सारी डीटेल आप लोगों को बता देता हूं इसको अच्छे से चाप देना और इसको अच्छे से चला देना क्योंकि प्रधानमंत्री अमित शाह इनके पास कुछ न इरिया में यह कॉंसेंट्रीटेड थी और कुछ एरिया ड्राई थे वहां दुकाने नहीं थी जिसकी वजह से जहां दुकाने नहीं थी वहां पे इल्लीगल दारू बिक्ती थी इसको हम बंद करना चाहते थे टोटल साड़े आठ सो दुकाने थी आज नई एकसाइस पॉलि ताकि इल्लीगल दारों मिलने बंद हो जाए अब आपका पॉइंट नहीं है उसका पॉइंट तो दूसरों के पूरे हो जाने तो तो साड़े आठ सो में से 846 दुकाने खुलनी है उसमें से अभी केवल साड़े पांसो ही खुली है बाकी अभी दीरे दीरे खुल रहे हैं यह पूरी कोशिश कर चुके स्मृति राणी आचोकी दिल्ली में इनके बड़े-बड़े प्रधानमंत्री जी इस पर बोल चुके जंता से इनको दिल्ली में समर्थनी नहीं मिल रहा एक मिनट सुन तो जाओ यार सुन तो लो यार मेरको तो इनको कोई जंता का समर्थनी न जंता में चार आदमें इनकी बात नहीं सुन रहे जंता अगर नाराज होती मेरको तो जंता से लिना देना दिल्ली की जंता अगर नाराज होती मैं उस पर एक्शन लेता लेकिन जंता खुश है आपके साबसे आपके साबसे प्रहिबिशन होना चाहिए मैं तो आपसे पूझ रहा हूं जिए मैं तो एक ने नशे की बात हर एक पार्टी कर रही है मैं आपसे यह पूझ रहा हूं कि क्या आप चाहते हैं कि प्रहिबिशन होना चाहिए देश में सुनो तो सही यार मैं बात पूरी कर दो इसके ओपर डिबेट हो सकता है गुजरात के अंदर प्रहिबिशन है बिहार के अंदर प्रहिबिशन है आप कहो वहां पे home delivery होती है दारू की, phone number है, गुजरात में ले लो दारू, खुले हां विकरी है, दारू की नदियां वेह रही हैं बागे, तो सारा state में illegal दारू विकरी है, सारे बिहार में illegal दारू विकरी है, वो पैसा कहां जा रहा है, जिसने prohibition किया, उसके पास जा रहा है, ये सुनो तो, एक निए सुन तो लो यार, मेरी बात पूरी नहीं हुई है, सुनते हैं नहीं हो यार, मैं सुन तो लो यार, तो जहां तक drugs का सवाल है, जब हम पंजाब के अंदर नशे की बात करते हैं, जहां तक liquor का सवाल है, पूरी देश के अंदर, पूरी दुनी के अंदर, डिल्ली जो है, वो देश की राजधानी है, international tourists भी आते हैं वहाँ पे, दिल्ली के अंदर prohibition नहीं किया जा रहा है, लेकिन दिल्ली के अंदर कोई ऐसी भी बात नहीं है कि जितनी पहले दारू बिखती थी, उसे कोई बहुत जादा दारू बिखने लगी है, उतनी दारु है जटनी पहले बिखती थी लेकिन जो इलिगल दारु बिखती थी उसको बंद कर दिया? हम लोगोंने इलिगल दारु का सबसे बड़ा खामियाजाई एकि कलको illicit दारु भी बिख सकती है, नकली दारु भी सकती है उसमें कितने लोगों का नुक्सान होगा है इस जवाब देने लाएक है मतलब मैं कैसे बनूगा बताओ मैं तो चुनावी नहीं लड़ रहा है मतलब उनका दिमाग खिसक गया थोड़ा अगर पंजाब के हिस्तों के लिए आमादमी पार्टी को पूर्ण बहुमत मिल रहा है मैं आज आप लोगों के जरिये एक मैसेज देना चाहता हूं आप लोगों के सर्वे में 60-65 सीट आ रही है इसका अंतलब सरकार तो बन रही है आमादमी पार्टी की मैं आपका सर्वे मान चाता हूं भी सरकार तो बना रहे हो लेकिन मजबूत सरकार बनाना भगवंत के हाथ मजबूत करना असी से कम सीट नहीं आनी चाहिए तो तीन चार दिन बचें थे चार दिन में अब सारे जने पंजाब में जितने लोग मिर को आज सुन रहे हैं सारे जने अपना अपना फोन उठाओ सारे रिष्टेदारों को फोन करो सारे दोस्तों को फोन करो और बोलो कि जाड़ों पे वोट डालनी है अपने पिंड में घर घर जाओ और बोलो कि जाड़ बाकी कल बाकी कल